साथियों, बेरोजगारी के मुद्दे पे सरकार का ध्यान नहीं जा रहा है जो बेरोजगारी रोज बढ़ते बढ़ते आज करोरों के संक्या में पहुँच गई है उस पे सूध लेने वाला कोई नहीं अगर आप देश के अख़बारों को एक बार खोल के देख लें तो आपको पता चलेगा कि हर अख़बार में कभी 10 करोड का आकड़ा, कभी 20 करोड का आकड़ा, कहीं 30 करोड का आकड़ा राज्य और पूरे भारत वर्स का दिखाई पढ़ रहा है जो विकेंसिया निकलनी चाहिए जो पत खाली पड़े है वो सारे प्राइवेट को देने की साजिस चल रही है सरकार ना सरकारी कामों को बढ़ा रही है, ना खाली पड़ो को भर रही है और नहीं नए रोजगार के साधन देश के नौजवानों के लिए उपलफ्ट करा रही है जहां कोरोना का कहर बेरुजगार को और बेरुजगार करने में लगा है महीं सरकार की नीतियां, सरकार के कानून और सरकार के मन सभी बेरुजगारी को एक बड़ा मुद्दा के रूप में खड़ा करके रख दिया है आखिर देश का नौजवान कहा जाए, किस से मांगे, किस से कहे देश का हाल, बेरुजगार का हाल खसता है, सरकार मस्त है और बेरुजगार पस्त है